तूलाराशी बालो नमस्कार दोस्तों जाय मातादी स्वागत आप शभी का हमारे यूट्योब चैनल में तूलाराशी बालो मित्रों कैसे हैं आप शभी उमीद करते हैं माताराने के अशिन कृपाशी आप शभी बहुत अच्छे होंगी और ग्यानवब बुद्धी के दाता भगबान श्री गणिस जी से प्रातना करती हैं कि है प्रभु किशी के घर धन दौलत की पेटी बरशे या न बरशे लेकिन दो बगद की रोटी के लिए कोई न तरशे हमारी आप शिबस इतना ही प्रातना है प्रभु कि आप शभी को बराबर खुश्या देना शभी को पारधन संपता देना, खाश कर उन लोगों को जिन की पहली और आकरी इक्षा आप ही हो प्रभू, तुलाराशी वालों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दी, आज साम ही चार बजे के बाद आपकी तो चान्दी ही जान्दी है, जीहा तुलाराशी वालों, कहने का तात पर है कि आज साम चार बजे के बाद आपके जीवन में वो खुश्या दस्तक देने वाली है, जिन खुश्यों के लिए आपकी आँखे तरज गई थी, जीहा दोस्तों, दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दी, आज साम ठीक चार बजे के बाद आप शभी के जुनकाल में एक ऐसी घटना होंगी, जो कि इस घटनाशी आपको अगले शात जनमों तक याद रहेगा, जीहा दोस्तों, लेकिन तुलाराशी वालों, ये घटना आपके लिए अशुब नहीं, बलकि शुब होंगी, इस घटनाशी आपको नुक्शान नहीं, बलकि लाभ ह जीहा दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दी, आज साम चार बजे के बाद जो समय होंगी, वो आपकी जिंदगी का सबसे महत्पूर्ण शमय और सबसे किमती शमय होंगी, जीहा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों, आज साम चार बजे के बाद आपकी कुंडली में और अंत्रिक्ष के ग्रह गोशर में जो शुवयोग बनने जा रहे हैं ऐसा शुवयोग आज से पहले कभी नहीं बना था जी हाँ दोस्तों वो कहते हैं ना जीबन में हर एक मोड से हर एक परिस्तती से गुजरना चाहिए क्या पता किशमोड में हमें हमारा मंजिल मिल जाए ये सब प्रमात्मा की हाथ में होता है जी हाँ दोस्तों प्रमात्मा अगर चाहे तो इनसान छण में रंग से राजा बना शकता है और अगर ना चाहे तो राजा से रंग भी बना शकता है ये सब कुछ प्रमात्मा की हाथ में होता है जी हाँ दोस्तों गजब खेल है उश प्रमात्मा का लिखते भी वही हैं मिटाते भी वही हैं दरदर की ठोगरे खिलाते भी वही हैं और अंत में राह दिखाते भी हैं माना की मुश्किल घड़ी में शाथ दिखाई देती नहीं है लेकिन बुरे परस्तती में जब हम बुरे परशानियों से घिरे होती हैं तो उस समय शाथ भी देते वही हैं जी हाँ, एक बात हमेशा याद रखना भगबान वो नहीं करता है जो आपको अच्छा लगता है भगबान वो देता है वो करता है जो आपके लिए अच्छा होता है भगबान का हाथ पकड़ कर रखो लोगों के पैर पकड़ने की जरुवत नहीं पड़ेगी जी हाँ, अगर बात समझाई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्ष में कहिएगा गुरू जी आप शही कह रहे हैं चलिए इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज साम ठीक चार बजे के बाद ऐसा कौन-कौन सा बदलाओ आपकी जिन्दगी में होने जा रही है जो क आपके लिए चांदी ही चांदी होगी और आपको नेर शारिक खुश्या मिलेंगी लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक करें क्योंकि दोस्तों आप बात बात में भूल जाते हैं और वीडियो को लाइक करते हैं इसलिए दोस्तों सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्ष में तो जय मातादी लिखना ही है। इससे मालक्षमी जी का आशिरवाद आपको आपके पूरे परिवार पर शलेव बनी रहेगी। तो आईए दोस्तों बात करते हैं और जानते हैं। दोलाराशी बालो, आपने सुना है कि आज साम चार बजे के बाद आपकी तो चान्दी ही जान्दी है। जी हाँ, यनि कि कहने का तादपर है आपको अपने किश्मत का शाथ मिलेगा। लेकिन दोस्तों ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसका शरुपयोग करते हैं या दुरुपयोग करते हैं। जी हाँ, क्योंकि दोस्तों, ऐसा आपके शाथ कई बार हुआ है, जब आपका भागिशाथ देता है, जब आपका किस्मत साथ देता है, तब आप इसका शरुपयोग नहीं करती हैं आप जो है भावनाओं में खो जाती हैं लेकिन दोस्तों आज साम चार बजे के बाद आपको अपना किश्मत का साथ मिलेगा दोबारा ऐसी कोई भी गलती मत करना नहीं तो दोस्तों आप अपने ही गलती के कारण अपने पाउं पर फुलहाड़ी मालेंगी जी हाँ और बाद में पस्ता होगी तो इतना जरूर ध्यान रखियेगा आज साम चार बजे के बाद भागे का शात मिलेगा आपके सोचे हुए काम पोरे होंगी जो काम बहुत दिनोशी आप सोच कर रखे हैं कि मैं इस काम को कब करूँ जिससे हमें प्रॉपर सफलता मिल सकी और हमारा काम शफल हो शकी तो दोस्तों हम आप शबी को बता दे आज साम चार बजे के बाद शमय बहुत अच्छा समय है इस समय में आप अपने सोचे हुए कामों की शुरबात कर सकते हैं लाब मिलना तरह है जी हरोस्तों क्योंकि दोस्तों ग्रह गूसर तथा भागिया दोनों ही काफी अनुकुल है आज का दिन आप के लिए शबसे उत्तम रूपशे फलदायक रहने वाला है जी हरोस्तों आपको कारक्षित्र में जी हरोस्तों अधिक से अधिक महनत करें शबलता आपकी करम जोनेगी समाजी गतिवीरियों में भी आपकी पूरी नूची रहेगी जी हाँ आज आपको किशी मांगलिक आयोजन में शम्मिलित होने का मौका मिलेगा जी हरोस्तों भाई बंदुओं शे आज नजदिकी समंधिया बनेगी और कुछ जन शरकारों से जूडने का आपको मौका मिलेगा जी हरोस्तों यदि आपको कोई सुब सुचना शुनने को मिले तो आप उशे तुरंत आगे नौबढ़ाएं आज आपको अपने आलश को त्याग कर आगे बढ़ना होगा तभी आपको शफलता मिलेगी जी हरोस्तों कहीं न कहीं आप बहुत ही लेजी होते जा रहे हैं आलशी होते जा रहे हैं अगर ऐसा ही कुछ दिन और चलता रहा तो आपको भारी नुक्षान हो शकता है जी हरोस्तों आज का दिन आपके लिए जो है बहुत खाश रहने वाला है आप अपनों का शाथ लेकर शहयोग बनाई रखेंगी और किशी और तिथी का आगमन होने से आपका धन खर्च बढ़ सकता है जी हरोस्तों आपको अपने खान पान में अत्यरीक तले भोजन से प्रहिस करना बहतर रहेगा जी हरोस्तों इसके उपरांथ आपके लिए जो समय होंगे ये समय कुछ प्रमप्रागत कारिशे जोडने का आपको मौगा मिलेगा जी हरोस्तों आप कारक शित्र में बड़पन दिखाते हुई छोड़ों की गलतियों को माफ करेंगे और जो लोग बैंकिंग शित्रों में काज़त हैं उन्हें अपने काम पर पूरा ध्यान देना होगा जी हरोस्तों आप शंतान को संसकारों पर जो है परमप्राओं का पाठ पढ़ाएंगे ये आपके लिए बहतर होंगे वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आज का दिन आपके लिए व्यवशाय की योदनाओं को बनाने के लिए रहेगा और आपके व्यक्तितत में निखार आएगा जी हाँ दोस्तों और मामा पक्षे आज आपको ध्र्लाब मिलता हुआ दिखाई दे रही है अगर ऐसे ही आप अपने मान सम्वान को हमेशा बनाई रखना चाहती हैं तो दोस्तों आपको अपने जीवन में कभी भी गलत रास्ते का उप्योग नहीं करना है जी हाँ दोस्तों आपको तो पता ही है गलत और छोटे रास्ते शुरुबात होने से पहले ही उश्का अंत हो जाता है जी हाँ तो इतना ध्यान रखिएगा वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आप कामों के प्रति उत्साह बनाए रखें नहीं तो समस्या हो शकती है जी हाँ और रशनात्मक कारी से भी आज आपकी पूरी रूची रहेगी आपको किशी नए काम में हाथ आजमाने से बसन होगा नहीं तो समस्या हो शकती है जी हाँ दोस्तों आपका कोई पूराना मित्र आज आप शे लंबे समिबात मुलाकात करने आशकती है जी हाँ दोस्तों जिससे आपका मन काफी प्रसन रहेगा वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आज आपको शंबेदन सिल मामलों में धहरी बनाई रखना होगा नहीं तो आज आपके समस्या हो शक्ती है जी हाँ रोस्तों किशी बात को लेकर आप तर्क वितर्क ना करें नहीं तो समस्या हो शक्ती है और कानूनी मामले में आज आपको कोई बहुती बड़ी चुक हो शक्ती है जिसमें आपको शावधानी ब परिशान थे तो उश में आपको छुटकारा मिलेगा जी हो दोस्तों और किसी दूर रहे परिजन से आज आपको कोई निराज जनक समाचार सुनने को मिल सकता है जी हो दोस्तों जिससे मन आपका टेंशन रहेगा तनाव में रहेगा जी हो दोस्तों लेकिन छोड़ी मोड़ी बातों को नजर अंदास करना होगा और आपको ये सोजना है कि जो भी होता है अच्छे के लिए होता है और भगवान हमारे भलाई के लिए ही करते हैं जी हाँ, सब कुछ भगवान पर सोड़ देजिए और निरंतर महनत करते रहे और प्रयाश करते रहे जी हाँ दोस्तों आपको इतना धिहान रखना है दोस्तों अगर जालकारियों अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करे और कमेंट बॉक्श में जैमातारी जरूर लेखिएगा